IP University से MBA करने के लिए आपके पास कौन से बेस्ट ऑप्शंस हैं, मिनिमम कितने रैंक तक यहाँ पे एडमिशन होता है, कितना स्कोर आपको CAT की परसेंटाइल का चाहिए जिससे आपको उनके टॉप कॉलेज में एडमिशन मिल जाए। अगर आप CET बेस्ड एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो भाई कौन कौन से कॉलेज को टारगेट कर सकते हैं। तो कुल मिला के टॉप कॉलेज के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। तो देखिए यार, MBA कोर्स के बारे में बात करें तो IP University के अंदर साल दर साल कुछ एप्लीकेशन जो है कम हो रही हैं, लेकिन जब आप बात करते हैं ना टॉप कॉलेजेस की तो वहाँ पर आप लोगों का जो कॉम्पिटिशन है उतना ही बना रहता है। अब IP University वैसे तो भाई बहुत फेमस है अपने कोर्सेज़ के लिए, बीटेक कोर्सेज के बारे में बात करें, मैनेजमेंट कोर्सेज के बारे में बात करें तो काफ़ी फेमस है। लेकिन जब हम बात करते हैं ना MBA कोर्स के लिए, तो MBA कोर्स जब तक इनका 2019 तक चल रहा था खुद के CET के बेसिस पे, यानी खुद का एंट्रेंस एग्जाम में भी 100% कराते थे, तो जो स्टूडेंट इनके BBA करते थे वही मोस्टली स्टूडेंट्स MBA के लिए यहाँ पे एडमिशन के लिए अप्लाई कर देते थे। लेकिन जब इसमें CAT को इन्वॉल्व करा गया, CAT के स्कोर के बेसिस पर एडमिशन लिया गया, CMAT के बेसिस पर लिया गया, तो कहीं ना कहीं एप्लीकेशंस में थोड़ी बहुत गिरावट आई, लेकिन CET वाले स्टूडेंट्स अब धीरे धीरे करके बढ़ रहे हैं। तो टॉप कॉलेजेस में आपको कंपटीशन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। और जो स्टूडेंट CAT के स्कोर पे अप्लाई करते हैं उनको भाई 100% जो है मेन कैंपस में एडमिशन मिल जाता है। इवन जब ये स्टार्ट होता है सिनेरियो स्टार्टिंग में तो 27 परसेंटाइल पे भी आराम से एडमिशन हुआ, 19 परसेंटाइल पे भी एडमिशन हुआ। लेकिन प्रीवियस ईयर्स के बारे में बात करें तो 67 परसेंटाइल और 50 परसेंटाइल तक यहाँ पे एडमिशन हुआ है। लेकिन इनके नीचे जो स्टूडेंट रहे हैं उनको जो है दूसरे कॉलेज में एडमिशन लेना पड़ा है। तो CMAT के बेसिस पे भी यहाँ पे एडमिशन हो रहा है, CAT के बेसिस पे भी एडमिशन हो रहा है और यहाँ पे CET के बेसिस पे भी एडमिशन हो रहा है। तीनों ही तरीके से एडमिशन हो रहा है। जो प्रेफरेंस पहले ये देते हैं एडमिशन के लिए वो CAT को देते हैं, फिर बच्चे की सीट्स को CMAT में देते हैं और CMAT से भी जब सीटें बच जाती है तो ये CET के स्कोर पर एडमिशन कंसिडर करते हैं। टॉप कॉलेजेस के बारे में बात करें तो भाई नंबर वन चॉइसेस होनी चाहिए आप लोगों की USMS, जो कि इनका मेन कैंपस है द्वारका वाला। यहाँ पे मेन यूनिवर्सिटी से अगर आपको MBA करने को मिले तो बहुत ही बढ़िया है। Placements के बारे में बात करें तो देखिए हाईएस्ट सैलरी पैकेजेस तो आपको हर एक कॉलेज यहाँ पे जो है university 10 to 12 lakh show करता ही करता है, बट ऑन एन एवरेज आप लोगों को 4 टू 5 लाख के अराउंड जो है आप लोगों को यहाँ पे placements मिल जाती है, जिसमें भी डिफरेंट डिफरेंट प्रोफाइल्स पे आप लोगों को जॉब मिलती है। लेकिन मैं आप लोगों को यही बोलूँगा जितना यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आपकी जाती है, जितनी यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर है, उसके कंपैरिजन में आप लोगों को अच्छा खासा ROI यहाँ से मिल जाता है। आगे बात करते हैं, सेकंड नंबर पे आपके पास आ जाता है Maharaja Agrasen institute of technology. Again ये भी आप लोगों को सेकंड नंबर पे टॉप कॉलेज आता है और काफ़ी डिमांडिंग कॉलेज है। आफ्टर USMS अगर कोई स्टूडेंट एडमिशन चाहता है IP University में तो Maharaja Agrasen institute of technology में ही एडमिशन के लिए जो है उसकी सेकंड प्रेफरेंस रहती है। थर्ड नंबर पे हमारे पास है Maharaja Surajmal institute of technology. यहाँ पे भी आप लोग जो है MBA कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं एंड इसका भी जो प्लेसमेंट जो है आप लोगों को क्लेम करा जाता है भाई 10 टू 12 के बीच में हाईएस्ट सैलरी पैकेज। लेकिन ऑन एवरेज आप लोगों को किसी भी कॉलेज में IP University के 4 टू 5 लाख का जो है सैलरी पैकेज मिल ही जाएगा। नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन है Bhagwan Parshuram institute of technology BPIT।
नाम से फेमस है। तो ये कॉलेज भी भाई स्टार्टिंग से जब से मैं काउंसलिंग का प्रोसेस देख रहा हूँ तो BPIT की अच्छी खासी डिमांड रहती है MBA कोर्स के लिए। देन नेक्स्ट आप कंसिडर कर सकते हैं Banarsi Das Chandiwala institute of professional studies. ये कॉलेज भी काफ़ी अच्छा है MBA कोर्स के लिए और ये कॉलेज आप लोगों का द्वारका में लोकेटेड है। ये कॉलेज आप लोगों को काफ़ी अच्छा आरओआई दे सकता है। और जब हम बात करते हैं टॉप फाइव कॉलेजेस की, तो स्टूडेंट्स की नज़रों में यही टॉप फाइव कॉलेजेस है जिनमें हाईएस्ट जो है एप्लीकेशंस आती है। पहला है आप लोगों को USMS, सेकंड है महाराजा अग्रसेन, तीसरे नंबर पे MSIT, फोर्थ नंबर पे Bhagwan Parshuram institute of technology and fifth number पे आप लोगों का आता है Banarsi Das Chandiwala institute of professional studies. इसके अलावा भी आपके पास IP University में काफ़ी सारे ऑप्शन है जिसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं, कौन कौन से कॉलेज है जिनको आप अपने एडमिशन्स के लिए कंसिडर करेंगे जब आप एडमिशन्स के लिए यहाँ पे अप्लाई करते हैं। ऑनलाइन काउंसलिंग इसकी बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाली है। तो देखिए यहाँ पे आपको मिलते हैं दो कैटेगरी में कॉलेजेस हो जाते हैं यहाँ पे। एक तो हो जाते हैं आउटर रीजन के अंदर और दूसरा होता है बिल्कुल कोर जो कि दिल्ली के अंदर लोकेटेड है। तो इस वजह से भी थोड़ा जो है कट ऑफ्स के अंदर आप लोगों को चेंजेस देखने को मिलता है। जब कॉलेजेस हो जाते हैं थोड़ा आउटर एरिया के अंदर तो स्टूडेंट थोड़ा सा यही सोचते हैं कि इतना दूर जाना पड़ेगा, क्योंकि IP University के बारे में बात करें तो 85% परसेंट रिजर्वेशन दिल्ली कैंडिडेट्स के लिए, तो दिल्ली के ही जो स्टूडेंट्स हैं वो कभी भी ये नहीं सोचते कि मैं दूसरी जगह पर आकर ट्रैवल करूँ। आउटसाइड दिल्ली के स्टूडेंट्स के लिए तो काफ़ी अच्छे ऑप्शन है ग्रेटर नोएडा के अंदर, लेकिन दिल्ली वाला स्टूडेंट कभी भी उनको कंसिडर नहीं करता है। तो ये आपकी पर्सनल चॉइस भी है और ये आपका ओपिनियन भी है जिसके ऊपर भाई आप अपना डिसाइड कर सकते हैं कॉलेज को सिलेक्ट करने के लिए। बाकी एडमिशन सपोर्ट के लिए आपको मैं नीचे ना एक एडमिशन सपोर्ट का फॉर्म दे रहा हूँ, क्विक सपोर्ट, जिसके अंदर हमारे काउंसलर्स आपके साथ वन ऑन वन इंटरेक्शन करते हैं, आपके स्कोर के बेसिस पे कौन सा कॉलेज आपके लिए सुटेबल रहेगा, आपकी प्रेफरेंस शीट किस तरीके से बननी चाहिए ताकि आप लोगों को ईजिली कॉलेज अलॉट हो जाए, इसके बारे में प्रॉपरली आप लोगों को जो है गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं। तो ये फॉर्म जो है फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप इसको अभी जाके फिल कर लीजिए और हमारे साथ जुड़ जाइए। यहाँ पे देखिए आपके पास MBA कोर्स का ऑप्शन है, MBA आप अपना डालेंगे, CAT, CMAT, CET जिसके बेसिस पे आप अप्लाई कर रहे हैं, आप अपनी क्वेरी जो है जरूर मेंशन कर देना। चलिए अब कॉलेज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो आपके पास आ जाता है एकमन बिजनेस स्कूल, ये आप लोगों का ग्रेटर नोएडा के अंदर लोकेटेड है। नंबर ऑफ सीट्स के बारे में बात करते हैं, थर्टी सीट्स टोटली यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। Army institute of management and technology, यहाँ पे आप लोगों को वन ट्वेंटी सीट्स जो है दी गई है और MBA इन एनालिटिक्स के लिए सिक्सटी सीट्स यहाँ पे अवेलेबल है। ये कॉलेज भी ग्रेटर नोएडा में है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था बनारसी दास चांदीवाला एक अच्छा कॉलेज है, 120 सीट्स आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगी। द्वारका में कॉलेज लोकेटेड है। BPIT अगेन रोहिणी में कॉलेज है, 60 सीट्स यहाँ पे अवेलेबल है। डाइस कॉलेज ये भी रोहिणी में है, इसके अंदर आपको सबसे ज़्यादा सीट्स देखने को मिल रही होंगी। फर्स्ट शिफ्ट के अंदर 180 सीट्स है, सेकंड शिफ्ट के अंदर 60 सीट्स अवेलेबल है। DTC Delhi technical campus, अब यहाँ पे आप लोगों को ये भी लोकेशन जो है ग्रेटर नोएडा की देखने को मिलेगी। 30 टोटल सीट्स यहाँ पे अवेलेबल है। Doctor Akhilesh Das Gupta institute of technology and management MBA course के लिए भी यहाँ पे आपको 60 सीट्स देखने को मिलेगी। पहले नंबर ऑफ सीट्स बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, लेकिन ओवर द टाइम पीरियड इन्होंने जो है लिमिटेड से अपने कोर्सेज को कर दिया है। बात करें MBA के बारे में तो मैंने इतना अच्छा खासा जो है रिव्यू कॉलेज का MBA को लेके नहीं सुना है। बाकी इनका बीटेक कोर्स में तो काफ़ी अच्छा खासा जो है रिस्पॉन्स स्टूडेंट्स का आता है और ओवरव्यू भी जो है अच्छा खासा देखने को मिलता है। अभी कॉलेज की जो लोकेशन जो है शास्त्री पार्क के आसपास है, इस वजह से जो कॉलेज है यहाँ पे एडमिशन जो है MBA में देखने को मिल जाते हैं, जो कि हो जाते हैं अच्छे खासे यहाँ पे एडमिशन।
अब बात करते हैं गीत रतन के बारे में, तो गिब्स कॉलेज है, तो गिब्स कॉलेज के अंदर भी आप लोगों को जो है देखने को मिल जाएगा इंटरनेशनल बिजनेस का स्पेशलाइजेशन। थर्टी सीट्स यहाँ पे इंटरनेशनल बिजनेस में अवेलेबल है। MBA जनरल के अंदर आप लोगों को 90 सीट फर्स्ट शिफ्ट के अंदर, सेकंड शिफ्ट के अंदर 60 सीट्स अवेलेबल है। IITM Janakpuri again it's a very good college, ये भी आप लोग इस कॉलेज को भी कंसिडर कर सकते हैं। 60 सीट्स यहाँ पे अवेलेबल है। महाराजा अग्रसेन जो है इसके अंदर आपको वन ट्वेंटी, वन एट्टी सीट्स देखने को मिल रही हैं। मैरी कॉलेज के अंदर आप लोगों को 120 सीट्स मिल रही है, देन सेकंड शिफ्ट के अंदर 60 सीट्स अवेलेबल है। ये कॉलेज भी जनकपुरी में लोकेटेड है। Rukmini Devi institute of advance studies काफ़ी पॉपुलर रहा है स्टार्टिंग से ही। बात करें placements के बारे में तो जो कॉलेज क्लेम करता है वो 12 लाख पर एनम के हिसाब से हाईएस्ट सैलरी पैकेज क्लेम करता है, बट यहाँ पे आपको 4 टू 6 लाख जो है सैलरी पैकेज आराम से मिल जाता है। बाकी स्टूडेंट्स के जो ओपिनियन है उनके अकॉर्डिंग मैं सारी चीज़ें आप लोगों को बता रहा हूँ कि भाई कॉलेज का जो है रिव्यू फीडबैक अच्छा है, बी स्कूल कह सकते हैं आप इसको, तो आप लोगों को इसको कंसिडर करना चाहिए अपने एडमिशन के लिए। फर्स्ट शिफ्ट के अंदर 120 है, सेकंड शिफ्ट के अंदर भी 120 सीट्स अवेलेबल है। Technia institute of advance studies Madhuban Chowk में ये कॉलेज अवेलेबल है, तो यहाँ पे भी आप लोगों को 40 सीट फर्स्ट में मिल रही है, सेकंड में 40 देखने को मिल रही है। और हो सकता है आने वाले टाइम में यहाँ पे ये जो है सीट्स जीरो हो जाए, क्योंकि इस कॉलेज का भी जो है रिव्यू बिल्कुल ही अच्छा नहीं आता है MBA कोर्स के लिए। इसको अगर कंसिडर कर रहे हैं तो एक बार अच्छे से स्टूडेंट के साथ बात करके इसका जरूर फीडबैक ले लेना। नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास Shri Balwant institute of technology. भाई ये कॉलेज हमारा थोड़ा रेंज से बाहर है, सोनीपत में है, तो अभी हम इसके बारे में कुछ जानते नहीं है। वहाँ के स्टूडेंट शायद यहाँ पे MBA कर रहे होंगे और हाल फिलहाल में इन्होंने अपनी सीट जो 10 कर रखी है और 10 स्टूडेंट को ये पढ़ा, पढ़ाना पसंद करते हैं। तो मेरे को लगता है कि यहाँ पे नंबर ऑफ सीट्स आने वाले टाइम में जीरो भी हो सकती हैं। महाराजा सूरजमल इंस्टीट्यूट जो कि एम एस आई टी है, आप लोगों का काफ़ी पॉपुलर कॉलेज है, 120 सीट्स यहाँ पे अवेलेबल है। सीडेक जो कि आप लोगों का देखने को मिलेगा नोएडा के अंदर, it's again a good college, 60 seats यहाँ पे अवेलेबल है। यूएसएमएस के बारे में बात करें तो MBA in financial analysis, MBA in analytics, यहाँ पे 60 सीट्स है, यहाँ पे 30 है और MBA के अंदर जनरल के अंदर 120 सीट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रही होंगी। MBA financial analysis and analytics के बारे में बात करें तो ये सिर्फ और सिर्फ आपको मेन कैंपस में ही देखने को मिलती है। MBA इन एनालिटिक्स यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। MBA in analytics army institute of management के अंदर हमको देखने को मिल रहा था। तो एनालिटिक्स यहाँ पे फाइनेंशियल एनालिसिस के लिए आप लोगों को मेन कैंपस में जो है सिर्फ और सिर्फ स्टडी करवाई जा रही है। और आईबी आपको करना है तो आपको Geeta Ratan institute of business studies में वो देखने को मिलेगा। तो देखिए जब हमारे पास इतने सारे ऑप्शन हो जाते हैं, हमारे पास लगभग 17 ऑप्शन है MBA कोर्स करने के लिए फ्रॉम IP University, तो हमारे पास एक कहीं ना कहीं कंफ्यूजन आ जाती है माइंड के अंदर कि यार कौन सा कॉलेज मेरे को ऊपर रखना चाहिए, कौन सा कॉलेज मेरे को एडमिशन मिलने के चांसेस है। तो उसके लिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है। हमारा एक प्रेफरेंस शीट होता है जिसके थ्रू आप लोगों को ईजिली इनके टॉप कॉलेजेस में एडमिशन मिल सकता है। बाकी मैंने आप लोगों को लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन के अंदर एडमिशन सपोर्ट का, यहाँ से आप हमारे साथ जुड़ के free of cost admission support ले सकते हैं MBA कोर्स के लिए। यहाँ पे आपको अपना स्टेट डालना है और यहाँ पे अपना कोर्स सेलेक्ट कर लेना है MBA, देन अपने CET दे रहे हो, CMAT के बेसिस पर अप्लाई कर रहे हो, CAT के बेसिस पर कर रहे हो, ये जरूर अपने क्वेरी के अंदर मेंशन कर देना। तो आई होप ये वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगी होगी। वीडियो यूजफुल लगी हो तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के एजुकेशनल कॉन्टेंट के साथ। Bye bye, take care, thank you so much.